देखिए कुश्चन में क्या कहता है इसमें हलाकी ध्यान से देखिएगा कहता है डिटर्माइन दा रेजिदेंशल स्टेटर्स इन केस गीवन विलो नीचे कुछ केस गीवन है तो पहले है फॉरन कमपनी तो कमपनी का तो नहीं करा अभी हमने दूसरा ये वाली बात कर रहे है वाई हुएफ एक हंदू अंडिवाइड़ फैमली है घूज करता वाई जिसका करता कौन है अब समझ में आ रहा होगा करता कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ इस आप परसन इंडियन ओरीजन वो इंडियन ओरीजन है ठीक है भाई अब देखो इंडियन ओरीजन में आपके दिमाग में क्लिक होगा 182 दिन तो यहाँ पर बेसिक वाली तो बात ही नहीं आएगी ठीक है ना इंडियन ओरीजन वाई हैज बन विजिट इंडिया 100 देज every year हर साल आता है since 2010-2011 से the family business is controlled by a team of professional in India under the guidance of Y कहां से control हो रहा है तो सर सबसे पहले तो basic condition के हटा के तो इसका status R वाला तो हो गया complete यह अब additional check करना है additional 7 सालों में कितने दिन 700 और बाकी 2 बार resident तो अब हर साल अगर 100 दिनों के लिए आ रहा है तो आप समझ सकते हो 7 साल में तो 730 दिन हो ही नहीं सकता अब समझे बात को यह कब से आ रहा है देखिए मैं आपके सामने लिख देता हूँ आपने कहा कि यह आ रहा है कब से 2010 और 11 तो 10 ग्यारा में आया 11 बारा में आया 12 तेरा में आया 13 चौदा में आया 14 पंदरा में आया 15 तो 16 में आया इसके बाद 17 अठारा 18 उननिस उननिस बीस बीस इक्केस और आप ध्यान से देखें तो हमारा जो है यह कब के लिए निकालना है असेस्मेंट येर 21 बाराइस मतलब 20 इक्केस क्या 16 सत्रा रह गया चलो 16 सत्रा अब हर साल 100 दिन के लिए रहा आपको अंदाजा लगाओं यहां भी 100 वैसे अपरेंटली दिख रहा है यह सर्फ मैं क्या कर रहा हूं आपको एक कर के दिखा रहा हूं तो सर इस साल का तो हमें कुछ चेकी नहीं करना पिछले देखते हैं क्योंकि इस साल में तो वो आर हो ही चुका है पिछला चेक करेंगे तो पहले दो बार रेजिडेंट तो दो बार रेजिडेंट अगर बात करूँ तो करेंट येर के अंदर इंडियन ओरीजन है अब इसके उपर 182 दिन वाला लग जाएगा क्योंकि दो बार रेजिडेंट चेक करने के लिए तो तो इंडिवीजवल वाला ही बेसिक कंडिशन अपलाए होगा समझे बात क्योंकि इंडिवीजवल हम करता की कर रहे हैं तो दो बार रेजिडेंट के लिए कौन से वाला अपलाए होगा अब ये इंडियन ओरीजन है तो 182 दिन का है माल लेते हैं 182 दिन कर भी देता दूसरा भी चेक कर लो तो पिछले साथ साल में गिनोगे ना एक, दो, तीन आपका चार, पांच, छे, साथ तो 700 ही दिन हो रहे हैं तो आपको क्लियरली दिख रहे हैं हाँ पर के सर बेसिक कंडिशन पहले वाला कंडिशन रेजिडेंट तो कर दिया बट अडिशनल कंडिशन सेटिस्वाइड तो इसका एट स्टेटस क्या जाना चाहिए एन, ओ, आर चलिए इसके अंसर के उपर भी ध्यान दे देते हैं सर, सेकिंड पॉइंट था सेकिंड था ना सेकिंड उपर है यह रहा, हाँ, ठीक है क्या कहता है, देख लेते हैं कहता है, दा स्टेटस ओफ वाइज रेजिडेंस एज कंट्रोल एड मैनेजमेंट इन हैंड आफ टीम प्रोफेशन इन इंडिया अंडर दा गाइडन्स ओफ वाइज ठीक है सर, इंडिया से कंट्रोल हो रहा है इसलिए रेजिडेंट हो गया विजिट एवरी येर हंडरेड देज सिंस 2010-11 दा हुएफ में बिकम ओर्डिनरी रेजिडेंट में बिकम ओर्डिनरी रेजिडेंट का मतलब हो सकता है अगर ये सेटिसफाइ कर दे टू एडिशनल टू कंडिशन लेट डाउन सेक्शन ये दे दिया पहला रेजिडेंट इन इंडिया पहला रेजिडेंट इन इंडिया अट लीस तू येर आउट अट अफ टें येर ठीक है साथ टू टाइम बोल लो टू येर कहलो और साथ के साथ साथ सो तीज दिन आउट आउट आफ मतलब सेवन इयर के अंदर बट करता वाई हू इस आपरसन इंडियान ओर इजन ड़स नॉट सेटिसफाइ बोट कंडिशन जो सेक्शन में में इंशन है आप ये सेक्शन लिखोगे तो कई बार अगर मालो यहां एक गलती से लिख दिया आपने बी के जगा तो आपका सारे नंबर गए वाई हुए इस देयर फोर रेजिदेंट बट नॉट और इसको हम क्या बोलते हैं क्लियर ये तीसरे पार्ट के लिए तीसरा पार्ट के आभी देख लेंगे वो तो समझ में आ गया हमारा हुए का इतना ही काम था इसमें हुए में और ज्यादा कुछ नहीं है कोई दिमाग नहीं लगा ना बुक के एक दो कोशन में दिखा दूँगा वो करेंगे आपका क्ल लीजिए अब देखना गौर करना आप सिटीजन ओफ बांगला देश बांगला देश कहां था बांगला देश हमारा पहले इंडिया का ही पाथ था ना आपका मेटरिनल ग्रेंड फादर बॉन इन विलेज और धाका उनिस्सों पैंतालिस धाका में बॉन हुआ था तो सर्थ धाका भी इंडिया का बंगला देश की राजधानी है तो इंडिया का ही पाट था भी ही कम्स इंडिया फर्स टाइम एक में और चार अक्टूबर को 200 दिन के लिए आ रहा है तो इंडियन और इसन ने 200 दिन के लिए तो वैसे ही क्या हो गया यह 182 देज वाली बात तो कंप् और विजिट चार अक्टूबर 2020 के अंदर 200 दिन के लिए और कब आया यह फर्स टाइंग तो इसके आंसर को एक बार देख लेते हैं वैसे आप करोगे तो डेफिनेटली हो जाएगा यह पूरी कैलकुलेशन करा तो कितने दिन हो गया इसके अक्टूबर में 170 he person is Indian origin because maternal grandfather was born in undivided India he will be consider resident only when had been India 182 days he is therefore non-resident assessment year 212 इसने बोल दिया नो ने समझ में आगई बात क्या कह रहे है क्योंकि सर उसने 180 दिन नहीं किया बोला हर साल 200 दिन के लिए आता है लेकिन जिस साल के लिए निकाल रहे है उस साल तो आपको डेट दिया तो डेट से कांट कर लो अब आजाते हैं हम question number 4 कर चुके हैं हम already शायद या नहीं किया tennis player वाला कर लिया था question 5 question 9 में doubt बताओ चलते हैं 9 पे 9 कौन सा है जी इसमें doubt है okay 9 question कर लेते हैं फिर आगे चलेंगा अभी तक हम ये चेक कर रहे हैं कि उसका status क्या है अब उसके income की भी calculation की हम बात करेंगे ये तो answer हो गया चलिए question है जिन बच्चों का doubt है ठीक है जिन बच्चों का doubt नहीं है एक पर वो भी देख लेंगे जितना समझ में आता है पढ़ लेते हैं कहता है मिस्टर रमेश नाम से इंडियन लग रहा है इंडियन citizen इंडिया है इसके लिए नोट देना होगा आपको एक हो गया नौकरी के लिए बाहर जा रहे हो अब याद होगा शूटिंग वाले में तो वह बाहर गया था तो अब कुछ है होते है ना जिसके अंदर हो जाता है confusion यह काम काज के लिए जा रहे है नौकरी के लिए जा रहा है किस लिए जा रहा है पता नहीं चल रहा तो ऐसा situation में आपको जो भी justify लगता है उसके लिए नोट दो कि हम यह अजंशन ले रहे हैं तो यह इंडिया से बाहर बिजनस परपस तो मैं मान रहा हूं employment परपस के लिए गया होगा यह एक एक 2016 को चला गया था यानि यह इंडिया छोड़ के चला गया था एक जनवरी 2016 में इंडिया से जा चुका है और 17, 18, 18, 19, 19, 20 he was in India 100 days every year और इन सालों में हर साल यह इंडिया में कितने दिन रहते हैं he returned to India settle here वो बोलता आप भाई बहुत परिशान होगे इंडिया ही चलो वापस एक एक 2021 में इंडिया आ गया determine the residential status for the assessment year 2021 और 22 तो अब सबसे पहली बात हमारा current year का जैसे हम बना रहे थे scenario वो बना लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए देखिए हमारा current year क्या है सबसे पहले यह जानना जरूरी है तो सर current year हमारा 14 2020 को सुरू होने वाला है और खतम कब होने वाला और यहां पर खतम हो जाएगा हमारा year अब बात कर लेते हैं वह इंडिया में कब आ जाता है कहता है कि इन सालों में इंडिया सो दिन ठीक है इन से पिछले सालों में तुम सौ सो दिन आ रहे हो कोई बात नहीं है मुद्दे की बात है इस साल में यह कब आया एक जन्वरी को ठीक है ना every year he returned to India कब यह यह वाला साल कौन सा है जो यहां दिखाने की कोशिस कर रहे हैं यह हमारा कि 21 और हम भी काम किसके लिए कर रहे हैं और 21 में आता है यह जन्वरी में कि एक कि एक दो हजार कि 21 तो सर यह वाला जो दिन है वो कहा है केनेड़ा में बाकी यह वाला जो दिन है इंडिया तो जन्वरी में कितने दिन 31 फैब में 28 मार्च में मार्च में कितने दिन 31 तोटल कितने हो गए हां 90 दिन हो गए अब सर कंडिशन होता है कि करेंट यह के अंदर 182 दिन आपको रहना है लेकिन अगर आप इससे बच गए तो हम आपके उपर लगाएंगे दूसरी कंडिशन जो कि है 60 दिन और 365 दिन तो सर करेंट यह में 182 तो नहीं रहा यह अब चलो दूसरे वाला क्यूंकि यह इंडियन और नहीं है इंडियन सिटीजन बोला सेटीजन और ऊरिजन में फरक हैं और यहां पर आधार कार्ट बनवा लें यहां पैदा होना पड़ेगा जो कि पॉसिबल नहीं तो दोनों जातों में फरक है तो इसके उपर दूसरा चेक करी सकते हैं तो सर इन सालों की बात कर रहे हैं 20-21 है इसके बाद क्या आएगा हमारा मैं यहाँ यह ऐसे लिख लेता हूँ 19-20 आएगा फिर आएगा 18-19 फिर आएगा 17-18 और फिर आएगा 16 17 फिर आएगा 15-16 फिर आएगा 14-15 मैं 10 साल ले लूँ क्योंकि अडिशनल कंडिशन भी हो जागा एक, दो, तीन, चार पांच, छे फिर आएगा 13-14, साथ अब ज़्यादा लेनी की जूरत नहीं पड़ीगा अब ध्यान से देखना सर इसके अंदर वो कितने दिन के लिए आया इसके अंदर कितने दिन के लिए आया कहता है 17-18 तक ही 100 आया 16 में तो 16-17 तक, ठीक है नहीं, कहता ही के एक ये, देखो ध्यान दो कहता ही के यहाँ पर कैनेडा चला गया बिजनस परपस के लिए एक-एक 16 में, तो 16-17 तो यही हो गया, he was never out of India in past यानि, यह जो 16-17 से पहले यह देख रहे हो ना, यह वाले टाइम इसमें तो सर हमेशा यह 365 दिन, कहां था? इंडिया में ही था तो जो 2 out of 10 में तो resident हो रहा है जो इसका बात छोड़ दो यहाँ तो हो गया, यह तो 10 साल भी नहीं हुए, तो additional condition number 1 complete additional condition number 2 पिछले 7 सालों में कितने दिन 700 वो भी कर देगा 16-17 में देख लेते हैं कितने दिन रहता है सर 16-17 में, यह चला गया था कब छोड़ के 1 जन्वरी 16 में और during the past, previous year 16-17, यह थोड़ा से यहाँ पर error है थोड़ा सा error मैं बोलूँगा question के अंदर है यह 16-17 नहीं होना चाहिए या तो यह होना चाहिए मैं इसको 15 कर रहा हूँ ठीक है इस साल को मैंने 15 कर दिया तो सर आपके लिए यह हो गया 100 दिन question को समझिएगा और 15-16 में कितने दिन रहेगा वो क्योंकि 1 जन्वरी को जा रहा है हो एक जन्वरी को छोड़के जा रहा है तो दिसंबर तक भारत में ही है दिसंबर तक आप अगर days या month काउंट करते हो तो 9 महिने हो गए totality में तो 9 मन्थ में मोटा मोटा मान लू 27, 270 दिन में एक्जेक्ट नहीं पता चल रहा है क्योंकि मुझे लिखना पड़ेगा मैंने टेंटेटिव ले लिया सर 270 दिन से कहीं ज्यादा कम उपर नीचे ज्यादा ही होगा क्यों एक चार पंदरा से सोला मैंने डेट चेंज कर दिया ना पंदरा यह 14 पंदरा में आएगा फिर तो पहले ठीक था हो पहले ठीक था भाई गलत नहीं था उसे ठीक करो उसे ठीक है भाई question question में कोई दिक्कत नहीं है 16 17 की बात करते है 16 17 में अब उसने बोल दिया सर 16 17 जो आएगा ना वो अगला साल आएगा अब यह जो बात कर रहा है नहीं यह 15 16 की बात कर रहा है ठीक है किसकी बात कर रहा है यह आप देखिया सही से दिन मेरे से भी गलती हो गई 16 है 16 के बाद 17 थोड़ी पहुँच जाएगा वो इसके बाद तो एपरेल आएगा एपरेल भी 16 ही रहेगा तो 15 16 15 16 में मान लो tentatively मान रहा हूं 270 दिन तो हो गई भाई यह और इस टाइम पर कितने दिन था तो एक तो condition बनता है सर आपका current year में 60 done पिछले चार सालों में 365 एक दो तीन चार, 350 हो रहा है, done, ठीक है, दो चीज़े इसने done कर दिया, इसके बाद हमारा basic condition जो था basic condition तो okay है, अब बात करते है, additional condition का, दो बार resident होना जायगा तो दो वहथ रेजिटन हो गया और यहां भी रेजिडन है अब अब आसब लाइब करेदर्टीन है करका यह आ द К अच्छा तो हाँ मैंने ध्यान ही नहीं नहीं दिया है सर हमने employment के लिए assume किया है मेरे दिमाग से भी निकल के यह वाद समझ में आई आपने अगर employment के लिए assume किया है तो यह हो जाएगा अगर आप मान के चल रहे हो कि employment नहीं है ऐसा business dealing के लिए जा रहा है not a part of employment तब तो यह होगा लेकिन आप बोल रहे हो सर यह है employment तब यह सीधा सीधा चला जाएगा क्योंकि basic ही नहीं कर पाया अगर employment मानोगे तो exception में चला जाएगा और exception क्या कहता है आपके लिए condition number 2 कौन सा है condition number जो की current year में ही कितने दिन हो गया 90 दोनों तरीके से मैंने answer बता दिया जो assumption लोगे exam में लिखके आने पढ़ेंगे आपको यहाँ पे भी answer में भी देखिए let first calculate days उसने पूरे days बगएरा जो हम calculate कर रहे थे 90 days कर लिया इन्होंने और remains fulfilled the second condition of the basic condition जो की हमने देखा था 365 दिन वाला immediately 60 दिन वाली बात कर रहा additional condition also satisfy कर दिया इसने कहता है कि he was resident 2 और 723 दिन भी कर दिया remains fulfilled all above the condition he is ordinary resident तो इसने किस मान क्या मान के answer लिखा वाय सर यह वो employment purpose के लिए नहीं गया अगर आप employment purpose मानोगे तो आपका जवाब क्या होगा एनार हो जाएगा दोनों जो बच्चे देखो पेपर में दोनों बच्चे अलग अलग लिखेंगा answer दोनों का सही होगा अगर assumption नहीं डाला आपके तो गलत हो जाएगा यह नहीं जरूरी समझ माई बात आपको बताईए जो बच्चे लाइव में हैं किसी की दिक्कत परिशानी समस्या सर एक बार additional condition number one बता दीजिए कैसे हुआ additional condition number one देखो आप additional condition one क्या कहता है दो बार resident होना चाहिए तो दो बार resident के लिए 10 साल count करोगे ना यहां से अब 10 साल देखो तो बहुत आगे तो 10 साल में तो मेरे को बाद के यहां की तो छोड़ो यहां भी R है वो यहां भी R है वो और शायद यहां भी R ही बन जाएगा क्योंकि 60 दिन फिर 365 दिन फिर 60 तो वो पूरा resident हो रहा है कितनी बार हो जाएगा दो बार से तो जादा ही हो जाएगा clear ठीक है बात करते है residential status के अंदर हमने individual और हुएफ का यह निकालना तो सीख लिया कि उसका residential status क्या है अब हम यह सीखेंगे कि उसका income residential status में उसका income कैसे calculate किया जाता है अभी तो उस person का status देखा income tax वाले ने बुलाया पहले उसको पूरे condition condition लगाया अब उसके बाद पता चल गया कि भाई तेरा status अनर है अब तू अपनी income बता अब बताएंगे तेरे पर कितना tax लगेगा समझरे बात को कैसे निकाला जाता है पहले तो हमने बुलाया और पहले हमने देखा भाई तू कहां गया नहीं गया यह बता अच्छा 13 status हो गया अनर अब तू income बता तो वो बोलेगा मैंने यह foreign में कमाई वो बोलेगा मैंने यह इंडिया में कमाई वो बोलेगा वो मेरा interest का income है वो dividend का income है उन सभी को जोड़ेंगे बोलेंगे तू NOR है और NOR के हिसाब से तेरी यह income पे taxable लगेगी तो अब total income को determine करना हमारा क्या होगा अगला concept जो कि हम next class से start करेंगे क्योंकि इसके अंदर लगेगा time थोड़ा जादा ठीक है